नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो आज हम रिव्यू करेंगे vootselect में रिलीज हुई दो नई शॉर्ट फिल्म्स की, और जिसका पहला जो है उसका नाम है नटखट, दूसरे का नाम है एक दुआ। देखिए ये दोनों शॉर्ट फिल्म क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये दो जो आपका शॉर्ट फिल्म्स है वो सोशल इश्यूज़ के ऊपर बनाया गया है। तो एक्चुअली जो पहला शॉर्ट फिल्म है जिसके बारे में शुरू में बात करेंगे उसका नाम है नटखट, और जिसमें जो मुख्य किरदार है उसमें काम कर रही है Vidya Balan. और ये जो पर्टिकुलर शॉर्ट फिल्म है करीब आधा घंटे का लेंथ, ये पहले 2020 में वी आर वन बोल के एक जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल जो यूट्यूब के ऊपर किया गया था, तो उसमें इसका जो है प्रीमियर हो चुका था। और तब से लेके लोगों में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी इस विषय को लेके था कि आखिर में Vidya Balan शॉर्ट फिल्म में काम की है तो डेफिनेटली कुछ बात तो उसमें होगा ही। और सच मानिए दोस्तों, ये बहुत ही एक बढ़िया, बहुत ही वेल मेड एक शॉर्ट फिल्म है। ऐसा शॉर्ट फिल्म आपको बहुत कम देखने का मौका मिलता है और ये उसमें से एक है। इस पर्टिकुलर शॉर्ट फिल्म में जो दिखाया जा रहा है कि Vidya Balan बेसिकली एक मतलब एक वाइफ की रोल प्ले कर रही है जो थोड़ा ऑर्थोडॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है। उनको अपने ससुर और अपने पति के सामने ऐसे बिना घूंघट के आने का मौका नहीं है, लेकिन वो बच्चों को अपने अपना जो बच्चा है, बहुत शरारती एक नटखट सा बच्चा है, उसको जो सीख वो देती है, वो सीख उसका सीख मतलब सिखाने का जो प्रोसेस वो काफ़ी अनोखा है। बेसिकली जो बच्चा है वो थोड़ा बड़ों से इन्फ्लुएंस्ड है, थोड़ा स्कूल में या थोड़ा फैमिली में बड़ों से वो ख़राब चीज़ें जो है वो बहुत जल्दी सीख जाता है और उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करता है, लेकिन उसको बिना डांटे बिना मारे उसको कैसे समझाना पड़ेगा वो चीज़ जो है इसके अंदर में दिखाया गया है और वो बहुत यूनिक है। तो स्टोरी टेलिंग या फिर आ, कहानी, स्क्रीन प्ले सारे बहुत बढ़िया है। और एक मैं कहूँगा सोनिका पटेल जो छोटा सा बच्चा है, काफ़ी बढ़िया काम किया है। और दूसरा जो है Vidya Balan, best of the lot, मतलब बहुत बढ़िया उन्होंने काम की है। और कहानी में इटसेल्फ इतना दम है, आप इसको बिलीव नहीं करोगे अगर जब तक नहीं देखोगे आप, मतलब ये बहुत ज़्यादा कुछ मिस करने वाले हो। इसको जो डायरेक्ट जिन्होंने किया है Shaan Vyas जी ने, और इससे पहले उन्होंने काफ़ी सारे बॉलीवुड फिल्म जो है उन्होंने प्रोड्यूस इससे पहले उन्होंने किया है। तो ये उनका डायरेक्टोरियल काम है और काफ़ी बढ़िया काम उन्होंने की है। तो ये एक मस्ट वॉच है, ये vootselect के ऐप में अभी ऑलरेडी अवेलेबल है। और इसका जो मैसेज है वो काफ़ी लाउड एंड क्लियर है कि जेंडर इक्वलिटी, यहाँ पे आप लड़का या लड़की को आप ऊपर नीच नहीं कर सकते हो, दोनों ही आपके लिए लाइफ में सेम जो है महत्व रखता है। दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे जो दूसरा कंटेंट है, जो दूसरा शॉर्ट फिल्म vootselect में ही रिलीज़ किया गया है उसके बारे में। और इसको डायरेक्ट करते हैं Ram Kamal Mukherjee. और Ram Kamal Mukherjee की अगर मैं बात करूं तो लास्ट ईयर उन्होंने और एक शॉर्ट फिल्म बनाया था जिसमें सेलिना जेटली थी, उनका भी कमबैक हो रहा था उसमें, और जिसका नाम था सीजन्स ग्रीटिंग्स, वो भी काफ़ी बढ़िया था। तो दोस्तों ये जो कहानी है ये बेसिकली एक ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम परिवार की है जहाँ पे लड़कियों के ऊपर लड़कों को इंपॉर्टेंस दिया जाता है, जहाँ पे एक बच्चा, जहाँ पे वो मान लीजिए अगर दिखाया जा रहा है कि Esha Deol जो वो मतलब फैमिली में वो हाउसवाइफ की रोल प्ले कर रही है, उसका हस्बैंड जो है वो ड्राइवर है, उतना कमाता नहीं है, तो एक साथ बच्चे को पालना या बच्चे को बड़ा करना उनके लिए दिक्कत है, तो वहाँ पे अगर लड़की आ जाती है पहले तो उसको वो एबोर्ट करवा देते हैं। लेकिन वो एबॉर्शन का तरीका ये जो है वो काफ़ी डिटेल में दिखाया गया है। और सबसे मतलब ऑन टॉप ऑफ that सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको ये चीज़ समझाया गया है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जो इसका फाइनल जो मोटो है वो बहुत अच्छे तरीके से इसके अंदर में दिखाया गया है। लेकिन इस कहानी का सबसे बड़ा ट्विस्ट जो है वो आपको आखिर में देखने के लिए मिलेगा, वो हम यहाँ पे आपको डेफिनेटली नहीं बताने वाले हैं, तो आपको कहानी का मज़ा जो है एकदम ख़राब हो जाएगा। लेकिन बहुत ही एक अनोखा और बढ़िया एक ट्विस्ट आखिर में दिया गया है। इसका अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें ईशा देओल जो है वो काफ़ी बढ़िया उन्होंने काम किया है। बहुत दिन बाद उनको कैमरा के सामने हम लोग देखे हैं और इस बार उन्होंने काफ़ी बढ़िया काम भी किया है। दोस्तों कहानी का मैसेज जो है वो काफ़ी लाउड एंड क्लियर है, काफ़ी अच्छा है। थोड़ा सा एक छोटा सा चीज़ जो है वो खटकता है कि हर जगह में पूरा मान लीजिए चालीस चवालीस मिनट का एक कंटेंट है और उसके अंदर में बहुत जगह पे आपको वो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का पोस्टर जो है वो लगा हुआ दिखेगा, जो प्लान किया हुआ है वो देखने से ही पता चल रहा है। तो मेरा कहने का मतलब यही है, अगर आप कोई मैसेज मैसेज देना चाह रहे हो तो उसको बिना बताए जो आप बोले हो ना, नॉन वर्बल जो बताते हो ना, वो काफ़ी सबसे ज़्यादा लोगों को इफेक्ट करता है। दीवार पे चिपका के पोस्टर अगर आपको मैसेज देना पड़े तो वो मैसेज जो है वो लाउड एंड क्लियर होता नहीं है, वो दिखावा हो जाता है। तो ये छोटा सा शिकायत जो है मुझे इस कंटेंट से है, बाकी सब तो बहुत ही बढ़िया है। मैं कहूँगा कि दोनों कंटेंट ही देखने लायक है, अगर आपने नहीं देखा है तो डेफिनेटली इसको देखिए। और अगर इस video में कुछ भी पसंद आया तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और channel में अगर नए हैं तो channel को Subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई video में, तब तक के लिए अलविदा।